Knowledge center for you में आप सभी का स्वागत है फ्रेंड्स। आज के इस वीडियो में हम लोग साइंस के मोस्ट इंपॉर्टेंट 50 क्वेश्चंस कवर करेंगे। और देखिए जो आज के जो क्वेश्चंस लाया हूँ मैं आपके लिए, तो काफ़ी सिलेक्टिव क्वेश्चंस लेकर आया हूँ और बार बार एग्जामों में जो रिपीट हुए हुए क्वेश्चंस हैं तो वो आज हम लोग कवर करेंगे। और आज का ये वीडियो आपके लिए टेस्ट के रूप में होगा और वीडियो के एंड में आपको कमेंट सेक्शन में लिखकर बताना है कि आपने 50 में से कितने क्वेश्चंस के आंसर सही किए। इससे क्या होगा कि आपको भी एक अंदाज़ा लग जाएगा कि आपकी पढ़ाई किस लेवल पे चल रही है और बाकियों को भी आपके मार्क्स देखकर अंदाज़ा लग जाएगा कि उनको और कितनी मेहनत करनी है, ठीक है। और देखिए फ्रेंड्स, अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। इस तरीके के नए नए वीडियो हम लोग आपके लिए डेली लाते रहते हैं जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी हेल्पफुल है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो और देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन। कमरे में रखे रेफ्रिजरेटर का दरवाज़ा खुला रखने से कमरे के ताप पर क्या प्रभाव पड़ता है? देखिए, कमरे में रखे रेफ्रिजरेटर का अगर दरवाज़ा खुला छोड़ दिया जाए तो कमरे का ताप बढ़ता है। ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न देखिए, रक्त स्कंदन नहीं होने के कारण रक्त का निरंतर बहाव किस रोग में होता है? ऑप्शन सी राइट आंसर होगा। हीमोफीलिया में रक्त का स्कंदन नहीं होता है, ना कि बराबर होता है, इसको बहुत समय लगता है। इस वजह से क्या होता है कि रक्त निरंतर बहता रहता है। और देखिए, साधारण रक्त का थक्का बनने में दो से पाँच मिनट का समय लगता है, पर ये हीमोफीलिया ये ऐसा रोग है कि इसमें रक्त का थक्का बनने में 30 मिनट से लेकर 24 घंटे का समय लग जाता है। इस वजह से रक्त का निरंतर बहाव होते रहता है। और ये जो रोग है ना, तो ऐसा मानना है कि ये रोग ब्रिटेन की महारानी विक्टोरिया से प्रारंभ हुआ था, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, मूत्र में शर्करा की बढ़ी हुई मात्रा किस रोग की पहचान है? देखिए ऑप्शन डी राइट आंसर होगा मधुमेह। मूत्र में शर्करा की बढ़ी हुई मात्रा ये मधुमेह रोग की पहचान है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दूरी मापने की सबसे बड़ी इकाई क्या है? दूरी मापने की सबसे बड़ी इकाई ये पारसेक है। ऑप्शन सी राइट आंसर होगा। एक पारसेक कितना होता है ये भी आपको पता होना चाहिए फ्रेंड। एक पारसेक ये 3.26 प्रकाश वर्ष के बराबर होता है। और ये जो क्वेश्चन है ना फ्रेंड्स, दूरी मापने की सबसे बड़ी इकाई, तो ये क्वेश्चन railway के ग्रुप डी के एग्जाम में पूछा गया था, तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निकट दृष्टि दोष वाले व्यक्ति को कौन सा लेंस इस्तेमाल करना चाहिए? देखिए, निकट दृष्टि दोष वाले व्यक्ति को अवतल लेंस इस्तेमाल करना चाहिए, यानी कि कॉन्केव लेंस उसको इस्तेमाल करना चाहिए। और निकट दृष्टि दोष की बात करें तो ये क्या होता है, मायोपिया। इसमें क्या होता है कि पास की चीज़ें साफ दिखाई देती है, परंतु दूर की चीज़ें देखने में तकलीफ होती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एमआरआई मशीन में निम्न में से किसका प्रयोग किया जाता है? एमआरआई मशीन में चुंबकीय तरंग का प्रयोग किया जाता है। एमआरआई का फुल फॉर्म होता है मैग्नेटिक रेजोनेंस इमेजिंग, और यह एक चिकित्सीय प्रणाली है जिसके द्वारा रोगी के शरीर का चित्रण चुंबकीय किरणों द्वारा किया जाता है। अगला प्रश्न देखिए, तेल का एक बैरल निम्न में से लगभग कितना होता है?
अच्छा क्वेश्चन है ये भी। तेल का एक बैरल कितना होता है? तो ये होता है एक सौ उनसठ लीटर के बराबर। ऑप्शन सी राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न देखिए, 10 मोल जल का द्रव्यमान कितना है? 10 मोल जल का द्रव्यमान होता है 180 ग्राम। और ये कैसा होता है? तो द्रव्यमान निकालने के लिए हम लोग क्या करते हैं, मोल इंटू अनुभार करते हैं। तो 10 इंटू एटीन करेंगे तो हमको इसका आंसर मिल जाएगा 180 ग्राम। इस प्रकार के फ्रेंड्स एग्जामों में ना इजी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, पर हम लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। आपको बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है, आराम से एक क्वेश्चन के आंसर देने हैं। नेक्स्ट देखिए, वर्षा की बूंद का आकार गोलाकार किस कारण से होता है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन बी, पृष्ठ तनाव। पृष्ठ तनाव यानी सरफेस टेंशन के कारण वर्षा की बूंद का आकार गोलाकार होता है। अगला प्रश्न देखिए, भूकंप को दर्ज करने वाला उपकरण कौन सा है? देखिए भूकंप को दर्ज करने वाला उपकरण है seismograph. Option C right answer होगा और इजी क्वेश्चन था। नेक्स्ट देखिए, आरबीसी का कब्रस्तान किसे कहा जाता है? आरबीसी का कब्रस्तान प्लीहा को कहा जाता है। ऑप्शन डी राइट आंसर होगा, प्लीहा यानी कि स्प्लीन। अगर आप, मैं आपसे पूछ लूँ कि आरबीसी का कब्रस्तान तो प्लीहा को कहा जाता है, तो आरबीसी का फॉर्मेशन कहाँ पे होता है, इसका जन्म कहाँ पे होता है? तो देखिए आरबीसी का जन्म होता है अस्थि मज्जा में यानी कि बोन मैरो में। नेक्स्ट देखिए, नेत्रदान में दाता की आंख के किस हिस्से को प्रतिरोपित किया जाता है? देखिए इसका आंसर होगा ऑप्शन बी कॉर्निया। और ये कॉर्निया ना ये एक बाह्य परत होती है जिसको एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में प्रत्यारोपित किया जाता है। नेक्स्ट देखिए, अभी ध्वनि की तीव्रता को मापने वाला यंत्र कौन सा है? तो आंसर दीजिए इसका। आपको ऑप्शन सी और ऑप्शन डी में बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है। ऑडियो फोन होता है ना, तो ये श्रवण शक्ति को सुधारने के लिए उपकरण यूज किया जाता है, और ऑडियो मीटर है ये ध्वनि की तीव्रता मापने के लिए इसका इस्तेमाल होता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन डी ऑडियोमीटर। और ऑप्शन ए में देखिए क्रोनोमीटर है, तो ये क्रोनोमीटर क्या करता है कि जलयानों पर समय का मापन करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। और एनीमोमीटर है ऑप्शन बी में, एनीमोमीटर का इस्तेमाल वायु का वेग मापने के लिए होता है। अगला प्रश्न देखिए, बल का ऐसा एकक क्या है? बल का ऐसा एकक होता है newton. Option C right answer होगा। अगला प्रश्न देखिए, यांत्रिक ऊर्जा की ऐसा इकाई क्या है? यांत्रिक ऊर्जा यानी कि मैकेनिकल एनर्जी का ऐसा यूनिट है watt. Option B right answer होगा। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा तत्व रेडियो एक्टिव नहीं है? देखिए यूरेनियम, थोरियम, प्लूटोनियम और जर्कोनियम। तो ऑप्शन ए बी सी ये तीनों भी रेडियो एक्टिव तत्व है। और ऑप्शन डी में जर्कोनियम है, तो ये जर्कोनियम रेडियो एक्टिव तत्व नहीं है। जर्कोनियम का एटॉमिक नंबर 40 होता है, 83 के ऊपर एटॉमिक नंबर जो होते हैं तो वो रेडियो एक्टिव तत्व माने जाते हैं। तो इसका जर्कोनियम का एटॉमिक नंबर 40 है, तो ये रेडियो एक्टिव नहीं होगा। अगला प्रश्न देखिए, वायुमंडल की आर्द्रता मापने के लिए किस उपकरण का उपयोग होता है? अच्छा क्वेश्चन है ये भी, इसमें भी काफी लोग कंफ्यूज हो जाते हैं हाइड्रोमीटर और हाइग्रोमीटर में। तो इसका आंसर होगा, इस क्वेश्चन का answer option B hygrometer. Hygrometer से हम लोग वायुमंडल की आर्द्रता मापते हैं और ऑप्शन ए में जो हाइड्रोमीटर है तो हाइड्रोमीटर से हम लोग वाटर की डेंसिटी नापते हैं। और ऑप्शन सी में जो अल्टीमीटर है तो अल्टीमीटर ये ऊंचाई मापने के लिए यूज किया जाता है और पायरोमीटर ये उच्च ताप मापने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। अगला प्रश्न देखिए, समुद्री जल को शुद्ध करने की तकनीक कौन सी है? तो समुद्री जल को शुद्ध करने के लिए रिवर्स ऑस्मोसिस इस प्रक्रिया का उपयोग किया जाता है। तो ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न देखिए, निर्वात में प्रकाश यानी कि लाइट की गति क्या है? तो देखिए निर्वात में यानी कि वैक्यूम में लाइट की स्पीड होती है three into ten raise to eight metre per second. तो ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। और three into ten raise to eight metre per second को हम लोग ऐसे भी बोल सकते हैं तीन लाख किलोमीटर पर सेकेंड इसकी स्पीड होती है वैक्यूम में। वैक्यूम में तो इसकी स्पीड इतनी होती है, और अगर पानी की बात करें तो पानी में इसकी स्पीड 25% तक घट जाती है। अगला प्रश्न देखिए, झूठा सोना या फुल्स ऑफ गोल्ड किसे कहा जाता है? तो ऑप्शन सी राइट आंसर होगा, आयरन पायराइट्स को फुल्स ऑफ गोल्ड कहा जाता है। अगला प्रश्न देखिए, मरहम तथा चेहरे की क्रीम बनाने में किसका प्रयोग किया जाता है? सारे क्वेश्चन ले रहा हूं ना फ्रेंड्स में, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस वीडियो को जरूर पूरा देखिए और अंत में अपना स्कोर जरूर कमेंट सेक्शन में लिखकर बताइए। अभी इसका आंसर होगा ऑप्शन बी जिंक ऑक्साइड। तो मरहम तथा चेहरे की क्रीम बनाने के लिए जिंक ऑक्साइड का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट देखिए, परमाणु रिएक्टर का आविष्कार किसने किया था? परमाणु रिएक्टर का आविष्कार ये एनरिको फर्मी द्वारा किया गया था। ऑप्शन सी राइट आंसर होगा। और ऑप्शन ए में देखो निकोला टेस्ला है, तो निकोला टेस्ला ने एसी मोटर का इन्वेंशन किया था। ऑप्शन बी में एडवर्ड टेलर है, तो एडवर्ड टेलर ने हाइड्रोजन बॉम्ब का इन्वेंशन किया था। तो डेवर है, तो डेवर ने थर्मस फ्लास्क का इन्वेंशन किया था। ठीक है, चारों भी याद रखिए। अगला प्रश्न देखिए, कौन सी गैस का कैलोरी मान सबसे अधिक होता है? ऑप्शन ए राइट आंसर होगा, मीथेन का कैलोरी मान सबसे अधिक होता है। नेक्स्ट देखिए, एड्रिनल ग्रंथि का बाहरी भाग क्या कहलाता है? तो इसका आंसर होगा कॉर्टेक्स। एड्रिनल ग्रंथि का बाहरी भाग ये कॉर्टेक्स कहलाता है। और ये जो एड्रिनल ग्रंथि है ये जीवन रक्षक हार्मोन उत्सर्जित करती है। इस ग्रंथि से निकलने वाले हार्मोन ब्लड प्रेशर को नियंत्रित करते हैं। तो यहाँ से आप लोग ये भी याद रखिए। अगला प्रश्न देखिए, एड्रिनल ग्रंथि का केंद्रीय भाग क्या कहलाता है? हमने बाहरी भाग के बारे में देखा, कॉर्टेक्स कहलाता है ये, तो इसका केंद्रीय भाग मेडुला कहलाता है। और ये जो एड्रिनल ग्रंथि है ना फ्रेंड्स, तो इसको हम लोग फाइट एंड फ्लाइट हार्मोन के नाम से भी जानते हैं। नेक्स्ट देखिए, माइनस फोर्टी डिग्री सेल्सियस के नीचे ताप मापने वाले तापमापी में किस द्रव्य का उपयोग होता है? माइनस फोर्टी डिग्री के नीचे का ताप मापने वाली तापमापी में अल्कोहल का इस्तेमाल किया जाता है।
ऑप्शन ए में देखिए पारा है, तो पारा का इस्तेमाल हम लोग रेगुलर जो थर्मोमीटर रहता है जो बुखार नापने वाला, तो उसमें हम लोग यूज़ करते हैं। हाइड्रोजन है ऑप्शन सी में, तो तापमापी में हाइड्रोजन का अगर इस्तेमाल करते हैं तो अधिकतर हम लोग 500 डिग्री तक का ताप माप सकते हैं, ठीक है, ये भी याद रखिए। अगला प्रश्न देखिए, प्रोटॉन की खोज किस वैज्ञानिक ने की थी? ऑप्शन सी राइट आंसर होगा, प्रोटॉन की खोज रुदरफोर्ड ने की थी। ऑप्शन बी में देखिए चैडविक है, तो चैडविक ने न्यूट्रॉन की खोज की थी, जे जे थॉम्सन ने इलेक्ट्रॉन की खोज की थी, एंडरसन ने पॉजिट्रॉन की खोज की थी। अगला प्रश्न देखिए, औषधि ए जेड टी यानी कि अजाइडोथाइमिडिन, तो इसका प्रयोग किन मरीजों के लिए किया जाता है? तो जो ये औषध है ए जेड टी यानी कि अजाइडोथाइमिडिन, तो इसका उपयोग एड्स के मरीजों के लिए किया जाता है। ऑप्शन सी राइट आंसर होगा। और जो एच I V AIDS की जो जांच प्रणाली है उसको एलिसा कहते हैं, तो उसका भी आंसर आप लोग कमेंट सेक्शन में लिखिए फ्रेंड्स। एलिसा जो है जांच प्रणाली है तो इसका फुल फॉर्म क्या है, एलिसा का फुल फॉर्म क्या है, तो अगर आपको पता होगा तो इसका आंसर भी आप जरूर कमेंट सेक्शन में दीजिए। नेक्स्ट देखिए, दाब बढ़ने पर पानी के क्वथनांक यानी कि बॉइलिंग पॉइंट पर क्या असर पड़ेगा? तो दाब बढ़ेगा तो इसका क्वथनांक बढ़ेगा, ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न देखिए, ब्रह्मांड पर सबसे अधिक मात्रा में पाया जाने वाला तत्व कौन सा है? ब्रह्मांड पर सबसे अधिक मात्रा में पाया जाने वाला तत्व है oxygen. Option C right answer होगा। अगर आपसे पूछ लिया जाता कि सूर्य पर सबसे अधिक मात्रा में पाया जाने वाला तत्व कौन सा है तो ऑप्शन ए राइट होता, हाइड्रोजन। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, किस वैज्ञानिक ने हाइड्रोजन की खोज की थी? तो वैज्ञानिक का नाम पूछा है तो इनका नाम है कैवेंडिश। कैवेंडिश ने हाइड्रोजन की खोज की थी। ऑप्शन बी में जो लोकेयर है तो इन्होंने हेलियम की खोज की थी, गेलुसाके इन्होंने बोरॉन की खोज की थी, और जो डेवी है ऑप्शन बी में तो इन्होंने सोडियम की खोज की। तो इस प्रकार जो ऑप्शंस में भी है तो उनके भी आंसर मैं आपको बताते जा रहा हूँ। एग्जामों में क्या पता कहीं से भी क्वेश्चन बन सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, कौन सा तत्व कमरे के तापमान पर द्रव रूप में होता है? तो इजी क्वेश्चन है, इसका आंसर होगा पारा। पारा ये कमरे के तापमान यानी कि रूम टेम्परेचर पे द्रव रूप में होता है। नेक्स्ट देखिए, अंतरिक्ष यानों में ईंधन को जमने से बचाने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन सी राइट आंसर होगा इसका। तो ग्लाइकॉल का प्रयोग ये अंतरिक्ष यानों में ईंधन को जमने से बचाने के लिए किया जाता है। अगला प्रश्न देखिए, विटामिन डी का रासायनिक नाम क्या है? विटामिन डी का रासायनिक नाम है calciferol. Option D right answer होगा। नेक्स्ट देखिए, सभी प्राणियों का कितने प्रतिशत डीएनए एक समान होता है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन डी, सभी प्राणियों का लगभग 99.9% डीएनए एक समान होता है, सिर्फ 0.1% ये डीएनए अलग पाया जाता है और उसी के वजह से हमें चेंजेस दिखाई पड़ते हैं। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, इमली में कौन सा अम्ल पाया जाता है?
इमली में टार्टारिक अम्ल पाया जाता है। ऑप्शन सी राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न देखिए, अल्केन का रासायनिक सूत्र क्या है? तो इस प्रकार पूछ लिया जाता है सूत्र भी आपसे। तो अल्केन का सूत्र है C N H two N plus two, option B right answer होगा। ऑप्शन ए में देखिए C N H two N है तो ये अल्कीन का सूत्र है। और ऑप्शन सी में देखिए C N H two N minus two है जो, तो ये अल्काइन का सूत्र है। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए, पेट्रोल के शुद्धिकरण में किस अम्ल का इस्तेमाल किया जाता है? पेट्रोल के शुद्धिकरण में सल्फ्यूरिक अम्ल का इस्तेमाल होता है। ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न देखिए, पौधों में क्लोरोफिल बनाने के लिए किस तत्व का आवश्यकता होती है? तो पौधों में क्लोरोफिल बनाने के लिए मैग्नीशियम की आवश्यकता होती है। ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न देखिए, मनुष्य के शरीर में पित्त का निर्माण कहाँ होता है? मनुष्य के शरीर में पित्त का निर्माण यकृत में होता है, तो ऑप्शन सी राइट आंसर होगा। और पित्ताशय में इसको स्टोर किया जाता है, यानी कि गॉल ब्लेडर में इसको रखा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित आवृत्ति परिसरों में से कौन सी मानव कर्ण के लिए संवेदी है? तो क्वेश्चन में पूछा गया है कि मनुष्य कितने हर्ट्ज तक की आवाज सुन सकता है? तो मनुष्य साधारण 20 हर्ट्ज से बीस हजार हर्ट्ज तक की ध्वनि को सुन सकता है। तो ये ऑडियोबल वेव्स होती है 20 से बीस हजार हर्ट्ज तक की। ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। और देखिए 20 हर्ट्ज से अगर नीचे की जो ध्वनि होती है तो उसको हम लोग इंफ्रासोनिक वेव बोलते हैं, और बीस हजार हर्ट्ज के अगर ऊपर की ध्वनि होती है तो उसको हम लोग अल्ट्रासोनिक वेव्स बोलते हैं। अगला प्रश्न देखिए, त्वचा एवं उसकी बीमारियों का अध्ययन क्या कहलाता है? त्वचा और उसकी बीमारियों का अध्ययन डर्मेटोलॉजी कहलाता है। ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। ऑप्शन बी में ओडोंटोलॉजी है, तो ये ओडोंटोलॉजी दांतों का अध्ययन होता है। न्यूरोलॉजी यानी ब्रेन की जो स्टडी होती है, अध्ययन होता है, उसको न्यूरोलॉजी कहते हैं। ऑप्शन डी में एंथ्रोपोलॉजी है, एंथ्रोपोलॉजी यानी मानव शास्त्र। अगला प्रश्न देखिए, मनुष्य के शरीर का सामान्य तापमान कितना होता है? तो ये पता होना चाहिए फ्रेंड्स आपको, मनुष्य के शरीर का सामान्य तापमान ये 98.6 फ़ारेनहाइट होता है। अगर मैं आपसे सेल्सियस में पूछ लूँ तो ये होगा 37 डिग्री सेल्सियस। अगर मैं केल्विन में पूछ लूँ कि मनुष्य के शरीर का सामान्य तापमान कितना होता है, केल्विन में इसका आंसर दीजिए, तो इसका आंसर होगा 310 केल्विन। अगला प्रश्न देखिए, सबसे ज़्यादा पसलियाँ किस जीव में होती है? सबसे ज़्यादा पसलियाँ ये सांप में पाई जाती है, लगभग 200 से 400 पसलियाँ ये सांप में पाई जाती है। ऑप्शन सी राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, हड्डी को स्नायु से जोड़ता है। तो देखिए अच्छा क्वेश्चन है ये। ये अभी एएलपी की जो एग्जाम हुई थी तो उसमें ये क्वेश्चन पूछा गया था रेलवेज के एग्जाम में। हड्डी को स्नायु से जोड़ने का काम ये टेंडन का होता है और हड्डी को हड्डी से जोड़ने का काम ये लिगामेंट्स का होता है। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको कंफ्यूज नहीं होना है। हड्डी को स्नायु से यानी कि बोन को मसल से जोड़ने का काम ये टेंडन करता है। ऑप्शन बी राइट आंसर होगा।
अगला प्रश्न देखिए, जोड़ों पर एकत्र होने से गठिया रोग होता है। जोड़ों पर क्या एकत्र होगा तो गठिया रोग होता है फ्रेंड? तो जोड़ों पर यूरिक एसिड का एकत्र होना एक गठिया रोग का संकेत होता है। अगला प्रश्न देखिए, वन हॉर्स पावर्स कितने वैट के बराबर होता है? तो वन हॉर्स पावर्स यानी कि एक अश्वशक्ति यह 746 वैट के बराबर होती है। ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, तैरने के सिद्धांत की खोज किसने की थी? तैरने के सिद्धांत की खोज आर्किमिडीज द्वारा की गई थी। ऑप्शन सी राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न देखिए, गामा किरणें किसके द्वारा खोजी गई थी? गामा किरणें ये पॉल विलर द्वारा खोजी गई थी और इसको जो गामा ये नाम दिया गया था तो ये हेनरी बेकरेल द्वारा इसका नाम दिया गया था, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, माचिस की तीली में किस चीज का इस्तेमाल होता है? तो माचिस की तीली में रेड फॉस्फोरस का इस्तेमाल होता है। ऑप्शन डी राइट आंसर होगा। अभी लास्ट क्वेश्चन देखिए, एक किलोग्राम राशि का वजन कितना होता है? एक किलोग्राम राशि का वजन 9.8 न्यूटन होता है। ऑप्शन सी राइट आंसर होगा। तो इस वीडियो में हमने 51 क्वेश्चंस देखे, तो अभी वीडियो एंड हो चुका है फ्रेंड्स। तो, तो आपको कमेंट सेक्शन में बताना है फ्रेंड्स कि कितने क्वेश्चन का जवाब आपने सही दिया है। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया होगा तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो मिलते हैं इसी प्रकार के नए वीडियो में।